हावरुफिक्स सैमसंग जेट फॉर कैमरा एरर प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सो अगर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके डिवाइस पे कैमरा जो है यहाँ पर काम नहीं करें या फिर कैमरा पे किसी तरह का एरर आपको देखने को मिल आप इस वीडियो को जरू डेखना मैं आपको यहाँ पर सब्सक्राइब करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए वेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पेसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं पाउर बटन पर क्लिक करना है रिस्टार्ट ऑप्शन आपको दिख जाएगा कैमरा रिस्टार्ट करने के लिए आपको क्या करना है ट्री लाइन्स पर क्लिक करना है और कैमरा ऑप्शन को सर्च करना है रिसेंट एप्स पर यहाँ पर है कैमरा ऑप्शन तो आपको जो है कै प्रोल्म आते हैं तो next solution आपको follow करना है next पर दोस्तों आपको setting open करना होगा उसके बाद scroll down करते हुए नीचे apps पर जाना है apps पर जाके आप scroll down करें and आपको मिलेगा यहाप एक camera तो camera option आपको select करना है और camera पर जाके आपको storage select कर लेना है storage पर जाके clear attack बर करना है और उसके बाद okay कर देना है ठीक है okay करने के बाद आपको जाना है दोस्तो permission पर तो permission पर जाके सारे permissions आप allow कर दीजिए ठीक है सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप mobile को restart करें and then check करके देखे आपका problem solve हो चुका होगा ठीक है अगर problem अभी दोस्तों आपका fix हो जाता ही तो ठीक है अगर आपको अभी भी problem आते तो एक बार software को update कर दीजिए जैसी software update होगा आपका शारे issue जो है आप पर solve हो जाएगा तो इस तरह के से दोस्तों आपका जो camera error यहाँ पर आ रहा है fixed आप कर सकते हैं ठीक है तो यह solutions के मदद से दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा और आपको कोई भी दिक्कते नहीं होगा उमीद करते दोस्तों आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching